हाय फ्रेंड्स, आप मेरे लेटेस्ट अपडेट्स अपने मेल में पाने के लिए youtube.com/hinditechtuts type करके यहाँ सब्सक्राइब बटन प्रेस करिए। अगर आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करोगे तो हर दिन मैं जो कुछ भी लेटेस्ट अपडेट्स लाता हूँ ना, वो सीधा आपके मेल पर आ जाएंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में देखिए हम लोग एक आईएसओ फाइल किस तरह बनाया जाता है देखेंगे। ठीक है, तो ये आईएसओ फाइल क्या है देखिए, आप कभी भी एक ओएस की फ़ाइल देखते हो ना, जैसे देखिए मेरे पास यहाँ रीमिक्स ओएस है, इसमें जो एक फ़ाइल दिख रहा है, या देखिए मैं आपको दूसरा फाइल दिखाता हूँ विंडोज़ 10 का। ठीक है, तो इसमें यहाँ एक फ़ाइल दिख रहा है, इस ये देखिए इसको हम लोग आईएसओ फाइल कहते हैं। ठीक है, क्यों इसको ओपन करते हैं ना तो इसमें और भी बहुत सारे फाइल्स देखने के लिए मिल जाएंगे। जब मैं इसको देखिए डबल क्लिक करता हूँ ना तो इसमें देखिए और भी इसमें बहुत सारे फाइल्स है। ठीक है, तो ये सारे फाइल्स को मिलाकर एक फाइल करते हैं ना तो उसको हम लोग आईएसओ फाइल कहते हैं। ठीक है, तो इससे क्या करते हैं हम लोग, देखिए अगर आप विंडोज़ 10 या 7 या किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम की बूटेबल फाइल बनाना चाहते हो तो इस फाइल को डायरेक्ट आप कॉपी करने से वो बूटेबल नहीं बन जाएगी। उसको आपको पहले आईएसओ में कन्वर्ट करके बर्न करना है, तब जाकर आपकी जो ओएस है ना वो बूटेबल में बनेगी। इसी तरह आपके पास कुछ फाइल्स है, ठीक है, तो सारे फाइल्स को मिलाकर आप सिर्फ एक फाइल में कन्वर्ट करना चाहते हो तो तब भी आपको ये आईएसओ काम काम करेगा। ठीक है, तो मैं देखिए इसको किस तरह डाउनलोड करना है दिखाता हूँ। इसके लिए मैं आपको दो लिंक्स देता हूँ। एक है देखिए यहाँ फोल्डर टू आईएसओ है ना, अगर आप गूगल पर जाकर फोल्डर टू आईएसओ टाइप करोगे तो आपको इस साइट पर आ जाएंगे, यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो, वरना देखिए मैं आपको एक लिंक भी देता हूँ, इस लिंक पर से भी जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद देखिए आपके पास इस तरह का एक फाइल आ जाएगा, इसको डबल क्लिक करिए, आपको एक्सट्रैक्ट करने के लिए कहेगा। आप किसी एक लोकेशन सेलेक्ट कर लीजिए, जैसे डेस्कटॉप पर सेलेक्ट करके एक्सट्रैक्ट कर दीजिए। एक्सट्रैक्ट करने के बाद देखिए आपके पास इस तरह का एक फोल्डर आ जाएगा, इसमें एक फोल्डर का आइकॉन दिख जाएगा, आप इसको डबल क्लिक करके ओपन करिए। ओपन करने के बाद आप जिस भी फाइल को आईएसओ में कन्वर्ट करना चाहते हो ना उसको सेलेक्ट फोल्डर प्रेस करके उस फाइल को सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे देखिए मैं यहाँ एक फोल्डर 3 नाम का फोल्डर को ओपन कर लेता हूँ और देखिए यहाँ सेलेक्ट आउटपुट, इसको कहाँ आप आईएसओ फाइल में कन्वर्ट करना चाहते हो तो मैं इसको डेस्कटॉप देता हूँ और यहाँ इसको एक नाम दे देता हूँ ए ए ए, कुछ भी दे दीजिए। सेव प्रेस करके यहाँ देखिए जनरेट आईएसओ प्रेस करते ही ये आपके फाइल के साइज़ के हिसाब से देखिए एक आईएसओ फाइल जनरेट कर देगा। ठीक है, तो देखिए आपको यहाँ देखने में तो एक ही फाइल दिख रहा है, आ, अगर इसको ओपन करते हो ना तो इसमें जो कुछ भी है वो सारे आपको दिखने लग जाएंगे। ठीक है, तो देखिए यहाँ फोल्डर 3 में भी इस तरह के इमेज थे, इन सारों को मिलाकर मैं एक आईएसओ फाइल में क्रिएट कर चुका हूँ। ठीक है, तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन प्रेस करिए, फेसबुक के जरिए, ट्विटर के जरिए, गूगल प्लस के जरिए, व्हाट्सएप के जरिए इस वीडियो को शेयर करिए। सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना मत भूलिए। Thank you.